पिछले पार्ट में हाओचेन और उसके साथ ही जैसे ही फैंटेसी पैराडाइज से वापस चले गए थे, तभी अचानक से वहां पर थर्ड गॉड का मार्क अपीयर हो गया था। इसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं कि मास्टर लिंग भी नेचर गॉडेस के बारे में जानकर पूरी तरह से हैरान हो गए थे और फिर कहते हैं कि क्या सच में फैंटेसी पैराडाइज में ऐसा हुआ। तभी एक और मास्टर भी कहने लगती है कि इसमें हैरानी की कोई बात नहीं है कि डिमन एम्परर को इसके बारे में इतनी ज्यादा चिंता है। जिसके बाद मास्टर हान भी कहने लगते हैं ऐसा लगता है कि डिमन एम्परर का कल्टीवेशन लेवल गॉड लेवल में पहुंच गया है, जिसके वजह से वो डिवाइन को हासिल करके गॉड बनना चाहता है। अब इसके बारे में सोचकर वो हाओचेन से कहता है कि अगर तुम और तुम्हारी टीम वहां पर नहीं होती तब तो डीमन एम्परर ने बहुत ही आसानी से गॉड हेड को हासिल कर लिया होता, लेकिन तुम्हारे वजह से वो इसमें बिल्कुल भी कामयाब नहीं हो पाया। अब इसी वजह से हम देखते हैं कि वे बहुत बड़ी तबाही के आने से बच गए थे। तभी मास्टर लिंग भी हाओचेन से कहने लगते हैं कि तुमने इंसानों को एक बहुत बड़ी तबाही से बचाई है और अब हम इसी खुशी में देखते हैं कि वे यहाँ पर फायरवर्क को स्टार्ट कर देते हैं। जिसके बाद हम देखते हैं कि इसे देख यहाँ के बाकी सभी लोग भी काफी एक्साइटेड हो गए थे और फिर वे इसके बारे में बात करते हुए कहते हैं कि इस बार का फायरवर्क तो सच में बहुत ही ज्यादा ब्यूटीफुल है। तभी इसी वक्त हम देखते हैं कि मास्टर लिंग सभी लोगों को फैंटेसी पैराडाइज में हुए बैटल के बारे में बताने लगते हैं और कहने लगते हैं कि हमारे हीरो ने वहां पर डीमन के साथ में बहुत ही शानदार तरीके से फाइट किया और इस तरह से उन्होंने फैंटेसी पैराडाइज को तबाह होने से बचा लिया। अब इसके वजह से हम देखते हैं कि वे हाओचेन और उसके टीम से बहुत ज्यादा खुश हो गए होते हैं और फिर वे कहने लगते हैं कि अब तो इनको जेनान पास के तरफ से फर्स्ट क्लास का मेरिट रिवॉर्ड दिया जाएगा। जिसके बाद हम देखते हैं कि इसके बारे में जानकर बाकी सभी भी पूरी तरह से एक्साइटेड हो गए थे और फिर वे चिल्लाते हुए कहने लगते हैं कि वे तो हमारे रोल मॉडल हैं। लेकिन तभी हम देखते हैं कि मास्टर लिंग इनको शांत हो जाने के लिए कहते हैं और उसके बाद वे हाओचेन और उसके सभी साथियों को आगे आने के लिए कहते हैं। इसके बाद वे फिर से सभी को बताने लगते हैं कि इन्होंने डीमन गॉड के सक्सेसर को मार दिया और इस तरह से इन्होंने फैंटेसी पैराडाइज को उनके हाथों से तबाह होने से बचा लिया। जिसके बाद इसके बारे में जानकर सभी हाओचेन के बारे में बात करने लगते हैं और कहने लगते हैं कि वह तो सच में एक बहुत ही शानदार हीरो है। तभी मास्टर लिंग इनसे कहने लगते हैं कि इन्होंने न केवल डीमन को वहां पर हराया बल्कि वे सभी वहां से बहुत सारे स्पिरिचुअल फर्नेस को भी लेकर आए हैं जो कि हम इंसानों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब इतनी बात कहने के बाद वह कहते हैं कि अब से जितने भी स्पिरिचुअल फर्नेस प्रोड्यूस होंगे वे सभी अलायंस के हो जाएंगे। लेकिन अब इसी के साथ हम देखते हैं कि वे इनको अवार्ड देने के लिए भी रेडी हो गए थे और अब इस तरह से वे अपने पावर का यूज करके यहाँ पर बहुत सारे ट्रेजर को ला देते हैं। जिसके बाद हम देखते हैं कि इस बात से सभी पूरी तरह से हैरान हो गए थे और तभी एक ट्रेजर को देख वेंगयुआन कहती है कि यह तो असल में एम्प्टी सिल्वर क्रिस्टल है। तब इसके बारे में सुनकर मास्टर लिंग उससे कहते हैं कि तुमने सही समझा और लाउरे ने इसे स्पेशली तुम्हें ही देने के लिए तैयार किया है। अब इतनी बात कहने के बाद हम देखते हैं कि उन्होंने यह ट्रेजर वेंगयुआन को दे दिया था जिसे पाकर वो बहुत ज्यादा खुश हो गई होती है। लेकिन तभी लिनसिन उससे कहने लगता है कि आखिरकार यह है क्या, क्योंकि हमने तो इसके बारे में कभी नहीं सुना। तब इस पर वेंगयुआन उससे कहती है कि अगर तुमने इसके बारे में कभी नहीं सुना तो यह बात पूरी तरह से नॉर्मल है, क्योंकि स्काई सिल्वर क्रिस्टल को खोए हुए दस हजार सालों से ज्यादा हो गए। इसके बाद हम देखते हैं कि वो इनको इसके बारे में सब कुछ बताने लगी थी और फिर वो इनसे बताने लगती है कि मेरे एंसेस्टर जायंट स्पिरिट गॉड ने क्रिस्टल स्टोन को अपने डिवाइन ब्लड के साथ में मर्ज कर दिया था और इस तरह से उन्होंने अपने डिवाइन पावर का यूज करके साथ एम्प्टी सिल्वर क्रिस्टल को बनाया। फिर हमें आगे पता चलता है कि उन्होंने इसे जायंट स्पिरिट गॉड के सील के ऊपर लगा दिया था, जिसके वजह से वह सील इतना ज्यादा पावरफुल हो गया कि वह पूरी दुनिया को ही ओपन कर सकता था। लेकिन फिर एक समय के बाद जायंट स्पिरिट गॉड का फॉल शुरू हो गया जिसके वजह से उनके सील के ऊपर जो सातों क्रिस्टल लगे हुए थे वो होली डीमन कॉन्टिनेंट में अलग अलग जगह पर गिर गए। इसके बाद वो इनसे बताती है कि मेरे एंसेस्टर ने इसे खोजने के लिए बहुत कोशिश किया, लेकिन हज़ारों सालों तक काफ़ी कोशिश करने के बाद भी वे केवल इसमें से तीन क्रिस्टल को खोज पाए। अब इसी वजह से हम देखते हैं कि एक और क्रिस्टल को पाकर वो बहुत ज़्यादा खुश हो गई थी और फिर वो कहने लगती है कि अब तो इसके वजह से मेरे सील की पावर कम से कम दो गुना ज़रूर हो जाएगी। जिसके बाद हम देखते हैं कि इसके बारे में सुनते ही सीमासियान इस बात से काफ़ी एक्साइटेड हो गया था और फिर वो कहना लगता है कि अगर इसने सभी सातों एम्प्टी सिल्वर क्रिस्टल को यूज़ कर लिया तो अब उसके बाद वह तो जाइंट स्पीड गॉड के सील के असली पावर को यूज़ कर पाएगी। लेकिन तभी इसके बारे में सुनकर हाओचेन इनसे कहता है कि शायद इससे और भी ज़्यादा हो सकता है और ऐसा भी पॉसिबल है कि हम उसके बाद जाइंट स्पीड गॉड को समन कर सकें। इसके बाद वो सोचने लगता है कि अलायंस तो हमें इस पर कोई बहुत ही कीमती चीज़ देने वाले हैं। वहीं दूसरी तरफ़ हम देखते हैं कि लिनसिन यहाँ के और भी क्रिस्टल को देख पूरी तरह से हैरान हो गया था और फिर वो बाकी लोगों से भी कहने लगता है कि यहाँ पर तो और भी बहुत सारे हैं। वहीं बाकी लोग भी कहने लगते हैं कि आज हम पहली बार ऐसे ट्रेजर को देख रहे हैं। तभी लिनसिन को देख उसके टेंपल का मास्टर कहने लगता है कि तुम्हें अभी इतने एक्साइटेड होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अभी तो तुम्हें इनसे भी अच्छी चीज़ें मिलेंगी और इसीलिए मैं नहीं चाहता कि तुम अभी इतने एक्साइटेड होकर यहीं पर बेहोश हो जाओ। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि बाकी टेंपल के मास्टर भी रेडी हो गए थे और वे भी एक एक करके यहाँ पर अपने पावर को रिलीज़ कर देते हैं। तब इसे देखते ही सभी बात करने लगते हैं कि आखिरकार यह किस तरह का ट्रेजर है, जिसने कि सभी सिक्स हॉल के सीनियर को एक्शन लेने के लिए मजबूर कर दिया। जिसके बाद हमें पता चलता है कि यह तो असल में डिमन हंटिंग ऑर्डर है, जिसे देखते ही सभी लोग एक साथ में रिस्पेक्ट देने लगे थे। तभी मास्टर लिंग इसके बारे में बताते हुए कहने लगते हैं कि जिसके पास में भी ये ऑर्डर होगा, सभी डिमन हंटिंग ग्रुप बिना किसी चीज़ के बारे में सोचे उसे सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे। इसी के साथ वे कहते हैं कि इसमें तो टाइटल लेवल भी शामिल है, जिसके बाद हम देखते हैं कि इसके बारे में जानकर हाओचेन भी इस बात से हैरान हो गया था और फिर वो मास्टर लिंग से कहता है कि यह गिफ्ट तो मेरे लिए बहुत ही बड़ा है। तब इसकी ऐसी बात सुनकर मास्टर लिंग स्माइल करने लगे थे और फिर उससे कहने लगते हैं कि तुम्हें क्या लगता है कि यह गिफ्ट बहुत ही ज़्यादा बड़ा है, लेकिन मुझे तो ऐसा लगता है कि तुम्हारे मेरिट के सामने यह कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। इसके बाद वो उससे कहते हैं कि तुमने तो इस बार बहुत सारे डिमन सक्सेसर को मार दिया, जिसके वजह से मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले समय में डिमन भी इसके बारे में ज़रूर कुछ करने का ट्राई करेंगे और इसीलिए मैं तुमसे जानना चाहता हूँ कि क्या तुम इसके लिए पूरी तरह से रेडी हो। तब इसके बारे में सुनकर हाओचेन भी तुरंत उनसे कहता है कि बिल्कुल। जिसके बाद हम देखते हैं कि इसके जवाब से मास्टर लिंग भी काफ़ी इंप्रेस हो गए थे। तभी हाओचेन इनसे कहने लगता है कि आने वाले समय में चाहे कुछ भी क्यों ना हो जाए, लेकिन इसके बाद भी मुझे पूरा यकीन है कि हम इसमें ज़रूर जीतेंगे। वहीं दूसरी तरफ़ हम देखते हैं कि प्रिंसेस सुई अपने फादर मून डीमन गॉड के पास में होती है, जहाँ पर उसका फादर उसे कहता है कि तुम इस बार फैंटेसी पैराडाइज से ज़िंदा बचकर वापस आ गई, इसीलिए मुझे ऐसा लगता है कि तुम बहुत ही लकी हो। और अब इतनी बात कहने के बाद वो उसे कहता है कि तुम्हें अब जाकर आराम कर लेना चाहिए, लेकिन हम देखते हैं कि प्रिंसेस सुई अभी आराम करने के लिए नहीं जाना चाहती थी और फिर वो अपने फादर से कहती है कि मुझे तो इस जर्नी से उतना मिला है जिसके बारे में मैंने सोचा भी नहीं था और इसी वजह से मुझे ऐसा लगता है कि अभी मेरे पास में करने के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं। लेकिन फिर हमें पता चलता है कि वह तो असल में हाओचेन के बारे में सोच रही है और फिर वो कहने लगती है कि तुमने तो अबाव को भी इतनी आसानी से हरा दिया, इसीलिए मुझे ऐसा लगता है कि तुम्हारे वैल्यू को फिर से मुझे कैलकुलेट करना होगा। वहीं दूसरी तरफ़ हम देखते हैं कि सियाओ भागते हुए अपने फादर डिमन एम्परर के पास में आती है, क्योंकि वो अपने ब्रदर अबाव के बारे में सोचकर बहुत ज़्यादा परेशान थी।
और फिर वो कहने लगती है कि वह तो डीमन ड्रैगन ब्लड प्रिजन में एंटर कर गया। लेकिन अभी भी हम देखते हैं कि डीमन एम्परर उसके इस बात पर कोई भी जवाब नहीं देता, जिसके बाद सिया उदास होते हुए कहती है कि अगर कोई लेवल नाइन में भी हो, तब उसके बाद भी वहाँ से उसका बच पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा। तब इसके बारे में सुनकर डीमन एम्परर कहने लगता है कि उसका करेज तो सच में तारीफ़ काबिल है, और अगर उसे अपनी एबिलिटी को प्रूव करना है तो उसे ज़िंदा बचकर वहाँ से वापस आना होगा। अब इतनी बात कहने के बाद वो उसे कहता है कि तुम्हारी ग्राउंडिंग अभी भी खत्म नहीं हुई है, और इसीलिए मैं चाहता हूँ कि तुम इसके बारे में ध्यान से सोचो। जिसके बाद हम देखते हैं कि सियाओ भी इसकी बात मानने के लिए रेडी हो गई थी। इसके बाद अगले सीन में हम डीमन ड्रैगन ब्लड प्रिजन का सीन देखते हैं, जहाँ पर अबाव को दोनों हाथों से चेन को बांधकर लटका दिया गया था। और उसके अलावा हम देखते हैं कि यहाँ पर चारों तरफ़ बहुत ही खतरनाक अटैक भी हो रहा था। इसीलिए जब वे अटैक अबाव के ऊपर आ रहे थे, तब इसके वजह से अबाव को इसमें बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा था। लेकिन अभी भी हम देखते हैं कि वो असल में हाउचेन के ऊपर बहुत ज़्यादा गुस्सा था और फिर वो कहने लगता है कि उसने न केवल गॉड हेड को वापस ले लिया, बल्कि उसने तो इंसान होकर भी मुझे इतने आसानी से हरा दिया। अब इसी वजह से हम देखते हैं कि इसके बारे में सोचकर वो बहुत ज़्यादा गुस्सा होने लगता है। लेकिन अब इसी के साथ हम देखते हैं कि वो अपने मदर के बारे में भी याद करने लगा था, जहाँ पर बचपन में उसकी मदर ने कहा था कि तुम ज़्यादा से ज़्यादा ताकतवर होना, ताकि इस तरह से तुम अपने फादर का सक्सेसर बन सको और फिर उसके बाद तुम हमें देखने के लिए आओगे। इसके बाद हम देखते हैं कि उस समय किसी ने उसे अपने पैरों के नीचे दबा कर रखा हुआ था और फिर वो कहता है कि अगर मैं मर भी गया तो इसके बारे में कोई भी चिंता नहीं है। तभी अब बहुत ज़्यादा गुस्सा होते हुए कहता है कि यह प्रिंस जो की हेवन डिफाइंड डीमन ड्रैगन है, उसका पेन और बदनामी ही मेरे फ्यूचर का आधार बनेगा और मैं किसी न किसी दिन इसे एक हज़ार गुना करके वापस ज़रूर करूँगा। अब इसी के साथ वो कहने लगता है कि मैं ब्लड डेविल प्यूरिगेटरी सरेंडर कर सकता हूँ, इसीलिए ये ब्लड प्रिजन भी मेरे सामने सरेंडर ज़रूर करेगा। और अब इतनी बात कहने के बाद हम देखते हैं कि वो अपने दोनों चेन को तोड़कर यहाँ के लावा के अंदर गिर गया था, जहाँ से कि कुछ देर के बाद बहुत सारी पावर रिलीज़ होने लगती है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ़ हम देखते हैं कि बाकी डीमन गॉड भी बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गए थे और वे कहने लगते हैं कि उन्होंने तो हमारे चाइल्ड को हर्ट कर दिया और इसी वजह से वे हाओचेन के ऊपर गुस्सा होते हुए कहते हैं कि हम तो तुम्हारे टुकड़े टुकड़े कर देंगे। इसके अलावा हम देखते हैं कि बाकी डीमन गॉड भी अपने बेटों की मौत का बदला लेना चाहते थे और इसीलिए वे कहने लगते हैं कि अगर ऐसी बात है तो हमें इसकी शुरुआत हाओचेन के डीमन हंटिंग ग्रुप से करनी चाहिए। इसके अलावा हम देखते हैं कि स्टार डीमन गॉड भी अपने बेटे के बारे में सोचकर बहुत ज़्यादा उदास हो गया था और फिर वो उसके मौत के बारे में याद करते हुए कहता है कि साइलेंट स्टार रिसाउंडेड हुआ है और अब इसीलिए यहाँ पर एक नए चैप्टर की शुरुआत होने वाली है। इसके बाद वो हाओचेन के चेहरे की तरफ़ देखते हुए कहता है कि क्या तुम गिरोगे? तो अगर एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और इस पर एक कमेंट करके ज़रूर बताना। लेकिन अगर आपने इसके पिछले पार्ट को मिस कर दिया हो तो लेफ़्ट वाली वीडियो ज़रूर देख लेना।